सुबह ये हाथसा हुआ है, कंचन जंगा ट्रेन जो की अगरतला से सियालदा जा रही थी, उसका एक्सिडेन्ट हुआ है, रियर एंड से, एक गुड्स ट्रेन ने पीछे से सिग्नल को डिस्रिगार्ड करके आके उसको हिट किया है, उसकी वज़े से जो सबसे पीछे का गार् प्रेसेंजर्स को नहीं हुई और उसके आगे जो जेनरल कंपार्टमेंट थे वो भी थोड़े से शती ग्रस्थ हुए तो इसमें जो रेस्क्यू अपरेशन्स हैं सबसे पहले हमारी प्रियरिटी यही थी कि रेस्क्यू हो जाएं लोग तो रेस्क्यू अपरेशन्स हो गए हैं हमारा एरिया ओफिसर जो जल्पाई गुडी में न्यू जल्पाई गुडी में है वो और उसकी टीम तुरंथ महां पहुंच गये थे यह करीब 10 किलोमीटर है एंजेपी से घटनास्तर तो रेलवे के ADRM और एरिया ओफिसर अपनी टीम के साथ महां तुरंथ पह होज गये हैं घटनास्तर पर रेस्क्यू के लिए तो सारा रेस्क्यू कंप्लीट हो गया है अनफॉचनेटली यह खबर है कि करीब पांच लोगों की जाने गई है और हमारा जो स्टाफ है हमारा जो ड्राइवर थे जिन्होंने वो सिगनल को डिस्रिगार्ड करके आगे चल अभी तक हमारी जानकारी के अनुसार पांच पैसेंजर्स की डेथ हुई है और बाकी लोगों को जो वहां का नजदी की अस्पताल है मेडिकल कॉलेज है नौर्थ बेंगॉल मेडिकल कॉलेज वहां पर पहुंचातिया गया है सारी अम्बूलेंसेज आ गई थी उसकी मदद से लगबग 50 लोग इंजर्ड हैं जो कि अभी हॉस्पिटल में है पर इंजरीज शायद उतनी ग्रीवस नहीं है और पूरी तरह की मेडिकल हेल्प उनको दी जा रही है रेलवे के हॉस्पिटल के डॉक्टर्स भी वहां पहुंच गये हैं और उनको उनका इलाज पूरी तर जी इसके लिए हमने सबसे पहले तो ये अरेंजमेंट किया है कि सबसे पहले तो लोग रेस्क्यू हो जाएं जो भी लोग उसमें फसे हुए हैं उस हादसे में जिनको मेडिकल हेल्प की आवश्यक्ता है उनको सबसे पहले मेडिकल हेल्प मिल जाए वो कारे पूरा हो गया ह उसके बाद अब जो बची हुई ट्रेन है बाकी जो ठीक ठाक हालत में ट्रेन है उसको अभी हम लोग निकाल रहे हैं आगे डीजल लगा के और उसको अपने गंतव्य तक पहुचा देंगे तो वो अभी किसी भी समय चल सकती है वो ट्रेन और उसमें जितने भी यात्री हैं वो सब अपने डेस्टिनेशन पे चले जाएंगे और बाकी जो इंजर्ड हैं उनके लिए हम लोग पूरी तरह से देख भाल कर रहे हैं जो लोग सिकार हुए हैं उनको किस तरह की फाइनांसियल हेल्प और वाकी सुधाइं भी जाएंगे मंति जी ने एनांस्ट एक्सग्रेशिया एनांस कर दिया है उस वो अमाउंट उनको हेल्प फाइनांशल सपोर्ट जो है वो तुरंद डिस्बर्स कर दिया जाएगा और जहां तक मेडिकल हेल्प की बात है तो हमारे हमारा पूरा अटेम्ट के है कि हर किसी की जान बद जाए है वो हम लोग पूरी तरह से उनको दे रहे हैं और जहां तक उनके परीजन और उनके जो वेल्पेशर्स हैं वो उनको कॉंटाक्ट करना चाहते हैं उसके बारे में जानकारी लेना चाहते है उसकी लिए हम लोगोंने सब जगे help lines खोल दी है यह ट्रेन अगर तला से चलके सियालदा जाती है तो वहां के जितने भी एनरूट स्टेशन से सब जगे हेल्प डेस्क खुल गई है वहां पर लोग बैठे हुए है फिजिकली अवेलिबल हैं जिससे कि जो लोग अपने परिजनों का इंधार कर रहे हैं वहां से इंफोर्मेशन ले सके उसके अलावा टेलेफोन लाइन्स सब जगे स्टाबलेश हो गई है help line स्टाबलेश हो गई है जो कि हम लोगों ने शेयर की है आप लोगों से उनको कृपिया करके फ्लैश करते रहें कि जो लोग फोन पर जानकारी लेना चाहते हैं उनको भी फोन पर जानकारी मिल जाएं हुआ है उसको लेका railway board किस तरह से लोगों तक पहुच रहा है किस तरह की monitoring की जा रही है railway board के द्वारा उसके बारे हमारे पास यहां पर एक control and command center है जिसमें की हम लोग तुरंत आ जाते हैं और घटना को यहां से उसको coordinate करते हैं जिस प्रकार की सुविधा और जिस प्रकार के आवशकता है वो सब हम लोग यहां से coordinate करके state government, NDRF जिस से भी बात करने के आवशकता होती है medical help के लिए वो सब हम लोग यहां से भी coordinate करते हैं लोकल लेवल पे तो हमारे लोग coordinate करी रहें पर हम लोग भी यहां से central लेवल पे सारे coordination करके सारा attempt यही रहता है कि सबसे पहले लोगों को rescue कर लिया जाए